चूड़ा मटर बिहार की बहुत ही फ़ेमस रेसिपी है। आप इसे एक बार बनाएँगे तो बार बार आपका बनाने का मन करेगा। बहुत कम तेल में बनती है और बहुत ही हेल्दी होती है। तो फ्रेंड्स, आज हम माही खाना खजाना में इसी चूड़ा मटर की रेसिपी आपके साथ शेयर करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाते हैं बिहार की फ़ेमस रेसिपी चूड़ा मटर। आप इसे किसी भी समय स्नैक के रूप में खा सकते हैं और बना के बच्चों को लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं और कहीं घूमने जा रहे हैं तो वहाँ भी बना के इसे इजीली ले जा सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अपनी रेसिपी को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एक पैन रखेंगे। पैन में थोड़ा सा ऑयल ऐड करेंगे। आप ऑयल या देसी घी जो भी ऐड करना चाहते हैं वो ऐड कर सकते हैं। ऑयल को पैन में अच्छे से फैला लेंगे और इसको थोड़ा सा गर्म होने देंगे। फ्रेंड्स, इस टाइम हम गैस की आंच को बिल्कुल स्लो कर देंगे और अब इसमें डालेंगे एक कप पोहा। आप कोई भी कप या क्वांटिटी से पोहा ले सकते हैं। फ्रेंड्स, इसको तेल के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे और मीडियम आँच पर इसको तब तक भूनेंगे जब तक ये अच्छे से क्रिस्पी ना हो जाए और इसका हल्का सा कलर चेंज ना हो जाए। फ्रेंड्स, चिवड़ा को हमें लगातार चलाते हुए भूनना है। यहाँ पर मैंने बारीक वाले चिवड़ा का यूज़ किया है। आप चाहें तो मोटे वाले चिवड़ा का यूज़ भी कर सकते हैं। ये रेसिपी आप किसी भी चिवड़ा से बना सकते हैं। फ्रेंड्स, आप इसे सुबह या शाम किसी भी टाइम नाश्ते में गर्मा गर्म सर्व कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इसको हमें लगातार चलाना है क्योंकि कहीं से ये ज़्यादा कहीं से कम नहीं भुने, इसलिए हमें इसको लगातार चलाते रहना है। फ्रेंड्स, इसे बनाने में बहुत कम टाइम लगता है और साथ ही साथ इसमें बहुत कम मसाले होते हैं तो ये हमारी हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा होता है। बहुत कम ऑयली होता है, इसलिए आप इसे अपने नाश्ते में ज़रूर शामिल कीजिए। फ्रेंड्स, ये देखिए हमारा चिवड़ा अच्छे से भुन गया है। अब हम इसे कढ़ाई से बाहर निकाल लेंगे। फ्रेंड्स, चिवड़े को भूनने के बाद तुरंत कढ़ाई से बाहर निकालें। हमारे चिवड़े को हम कढ़ाई में छोड़ देंगे तो ये जल जाएगा, इसलिए तुरंत ही इसे बाहर निकाल लीजिए। तो फ्रेंड्स, ये देखिए मैंने चिवड़े को कढ़ाई से बाहर निकाल लिया है। आप देख रहे हैं चिवड़ा बहुत ही क्रिस्पी हो गया है क्योंकि ये ऐसे ही टूट रहा है। चलिए अब आगे का प्रोसेस करते हैं। और फ्रेंड्स, वापस से उसी पैन को हम गैस पे रखते हैं और उसमें एक बड़ा चम्मच ऑयल ऐड करते हैं क्योंकि हमें इसमें मटर को भूनना है। फ्रेंड्स, ये देखिए हमारा ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है। इस स्टेज में हम इसमें थोड़ा सा जीरा ऐड करेंगे और एक हरी मिर्च को ऐसे पीछे से कट करके इसमें ऐड करेंगे और मिर्च को अच्छे से सौते कर लेंगे। मिर्च डालने के साथ साथ हम इसमें एक बड़ा प्याज लंबे स्लाइसेस में कट करके ऐड करेंगे।
गैस की फ्लेम को स्लो ही रखेंगे और प्याज को हमें हल्का सा सौटी कर लेना है। फ्रेंड्स, इस रेसिपी में प्याज इसलिए अच्छी लगती है क्योंकि मटर और प्याज का कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा होता है और मटर मटर के साथ प्याज खाने का मज़ा भी बहुत आता है। धीरे धीरे चलाते रहेंगे जिससे कि हमारी प्याज जल्दी से सौटी हो जाए। फ्रेंड्स, ये देखिए हमारी प्याज अच्छे से सौटी हो गई है। अब हम इसमें एक कप मटर ऐड करेंगे और मटर को भी प्याज के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे और इनको भी अच्छे से सौटी कर लेंगे। फ्रेंड्स, मटर जल्दी से सौटी हो जाए उसके लिए हम यहाँ पर हाफ़ टेबल स्पून नमक डालेंगे। फ्रेंड्स, एक बात का ध्यान रखिए, मटर में अगर नमक थोड़ा सा भी ज़्यादा हो जाए तो उसका टेस्ट बिगड़ जाता है, इसलिए नमक को अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालिए। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे जिससे कि हमारी मटर जल्दी से सौटी हो जाए और इसको लगातार चलाते रहेंगे। फ्रेंड्स, मटर में नमक इसलिए ज़्यादा नहीं डाला जाता क्योंकि मटर का जो मिठास होती है नमक डालने से वो खत्म हो जाती है और मटर का टेस्ट भी बिगड़ जाता है। फ्रेंड्स, अब हम इसको एक लीड से कवर करेंगे और इसको जब तक पकाएँगे जब तक हमारी मटर अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाती और पक नहीं जाती। और गैस की फ्लेम को बिल्कुल स्लो रखेंगे। फ्रेंड्स, आठ से दस मिनट हो चुके हैं, अपनी लीड को हटा के देखते हैं। तो फ्रेंड्स, ये देखिए हमारी मटर अच्छे से पक गई है। फ्रेंड्स, अब हमने जो पहले चूड़ा रोस्ट करके रखा था उसको इसमें ऐड करेंगे। फ्रेंड्स, एक बात का फ्रेंड्स एक बात का ध्यान रखिए, चूड़ा मटर की रेसिपी के लिए हमें फ्रेश मटर की ज़रूरत होती है क्योंकि फ्रोजन मटर में वो टेस्ट नहीं आता जो फ्रेश मटर में आता है। इनको फ्रेंड्स ये देखिए मैंने चूड़ा और मटर को अच्छे से मिक्स कर दिया है। तो फ्रेंड्स ये लीजिए बिहारी स्टाइल चूड़ा मटर बनके तैयार है। अब हम एक सर्विंग बोल लेते हैं और अपने चूड़ा मटर को सर्व करते हैं। तो फ्रेंड्स ये लीजिए हमने बिहार की रेसिपी चूड़ा मटर को सर्व कर दिया है। आप इसे किसी भी टाइम स्नैक के रूप में खा सकते हैं। फ्रेंड्स एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताइए। तो फ्रेंड्स कल मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thank you, bye bye.